जैहिन दोस्तो 60 शब्द प्रती मिनट की गती से संपात के रिक्टेशन स्टार्ट अन्तह लोकसभा में कॉंग्रेस के नेता अधिर रंजन चोधरी ने राश्रपती द्रोपदी मुर्मु को पत्र लिख कर शमा याचना कर ली लेकिन यदि वह यहे काम पहले ही कर लेते तो ना तो उन्हें और ना ही उनकी पार्टी को शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता यहे मानने के अच्छे भले कारण है की उन्होंने मजबूरी में माफी मांगी क्योंकि पहले उन्होंने यहे इसपश्टी करन दिया की उनकी जुबान फिसल गई थी फिर यहे कहने लगे की बांगला भाशी होने के नाते उन्हें हिंदी का सही ग्यान नहीं है यहे इसलिए गले नहीं उत्रा क्योंकि बांगला में भी राश्ट्रपती को राश्ट्रपतनी नहीं कहा जाता इसके अतिरिक्त लंबे समय से सानसद होने के नाते उन्हें यहे समानने सी जानकारी होनी चाहिए थी कि जब प्रतीभा पाटिल पहली महिला राश्ट्रपती बनी थी तब किसी ने उस तरह की कोई टिपनी नहीं की थी जैसी उन्होंने की उन्हें यहे भी इस्मरण होना चाहिए था कि जब नजमा हैपतुल्ला राज्य सभा की उपसभापती थी तब भी ऐसा कोई सवाल नहीं उठा था कि उन्हें किस रूप में संबोधित किया जाना चाहिए निसंधे यहे भी समझ नहीं आया कि अधिर रंजन ने अपनी सफाई में यहे क्यों कहा कि राश्टपती चाहे ब्रामन हो या मुसल्मान अथ्वा आदिवासी उनकी पार्टी के लिए राश्टपती ही होता है पैरा फिलहाल यह कहना कठिन है कि अधिर रंजन के माफी मांग लेने के बाद इस प्रकरण का पटाक्षेप हो जाएगा या नहीं क्योंकि राश्टपती के संधर्ब में उनकी अभद्र टिपनी को लेकर संसद में सोनिया गांधी और इस्मृती इरानी के बीच जो तकरार हुई वह भी एक मुद्दा बन गई है इसे लेकर संसद में हंगामा भी हुआ इस सत्र में संसद के भीतर और बहार जैसा हंगामा हो रहा है वह अभूत पूर्व भले ना हो लेकिन यह साफ है कि राजनीतिक विमर्ष का इस्तर सबसे निचली सतह को छूता हुआ दिख रहा है स्टोप दोस्तो आपको हमारी डिक्टेशन कैसी लगी कमेंट बोक्स में अपने सुझाव जरूर दें धन्यवाद मिलते हैं अगली वीडियो में